नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg.
साल का आखिरी सूर्य ग्रहण 4 दिसंबर शनिवार के दिन मार्गशीर्ष माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को लग रहा है। ये सूर्य ग्रहण ज्योतिष के अनुसार हर किसी को प्रभावित करेगा और इस दिन कुछ विशेष सावधानियाँ भी रखने की आवश्यकता है। तो सूर्य ग्रहण के दिन क्या करें, क्या ना करें। देखिए, इस बार का जो सूर्य ग्रहण है वो बहुत ही ज़्यादा खास है। सूर्य ग्रहण के समय भोजन नहीं करना चाहिए, कोई भी नया कार्य आरंभ ना करें और ना ही कहीं मांगलिक कार्य करने चाहिए। नाखून काटना, कंघी काटना बिल्कुल भी आपको नहीं करना है और ग्रहण के समय सोना भी नहीं चाहिए। चाकू, धारदार हथियार, सुई धागा, कैंची, तमाम चीज़ों का इस्तेमाल ना करें। पत्ते या तिनके ना तोड़ें। ग्रहण के समय खुले आसमान के नीचे ना जाएं। ग्रहण से पहले पके हुए भोजन में तुलसी के पत्ते डाल कर रखें। ग्रहण के समय घर का मंदिर का कपाट बंद कर दें या पर्दा डाल दें। ग्रहण के समय अपने इष्ट देव का मंत्र का जप जितना ज़्यादा कर सकें बहुत अच्छा है। सूर्य ग्रहण में दान का महत्व ज़्यादा होता है। ग्रहण समाप्त होने के बाद स्नान करके दान जरूर करें। घर की साफ सफाई जरूर कीजिए। ग्रहण समाप्त होने के बाद गंगा जल का छिड़काव करें तो उत्तम होगा। और ग्रहण का जो समय है वो रहेगा 4 दिसंबर 2021 शनिवार के दिन। मार्गशीर्ष माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि है और ये 4 दिसंबर की सुबह दस बजकर उनसठ मिनट से ग्रहण शुरू होगा, जो दोपहर तीन बजकर सात मिनट तक रहेगा। अब ये ग्रहण जो अटलांटिका, दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिणी अमेरिका में दिखाई देगा और इस ग्रहण को भारत में नहीं देखा जा सकेगा, जिसकी वजह से इसका सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। ज्योतिष के अनुसार भले ही नियम के पालन नहीं होंगे, लेकिन सूर्य एक ही है पूरा दुनिया में, इसलिए इसके प्रभाव से आप बच भी नहीं सकते, क्योंकि अकेला सूर्य हर ग्रहों के बुरे प्रभाव को अगर समाप्त कर सकता है तो तमाम ग्रहों के बुरे प्रभाव को उभार भी सकता है, इसलिए सावधानी रखना अति आवश्यक है। तो इस बार का सूर्य ग्रहण चूंकि भारत में दिखाई नहीं देगा, इसलिए इसका सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। लेकिन अगर हम ज्योतिष की माने तो सूर्य ग्रहण चूंकि प्रभावित कर रहा है, इसलिए तमाम तरह के नियम के पालन आपको करना चाहिए। तो ग्रहण के समय जितना ज़्यादा हो आप मंत्र जप करें। आपने गुरु दीक्षा ली है, उन मंत्रों का जप कर सकते हैं, आप नमः शिवाय का जप कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं तमाम राशियों पर इसका प्रभाव। मेष राशि वालों, अगले पंद्रह दिन तक आपको थोड़ा संभल के रहना है, क्योंकि ग्रहण का अशुभ प्रभाव आपके स्वास्थ्य पे है। सूर्य ग्रहण के कारण छोटी मोटी स्वास्थ्य में समस्याएं दिखती है। किसी चोट चपेट का शिकार, दुर्घटना का शिकार ना हो जाए, इसलिए अगले पंद्रह दिन तक संभल के रहें और ग्रहण के वक्त जितना ज़्यादा हो नमः शिवाय का जप करें या हनुमान चालीसा का पाठ करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। ग्रहण के दुष्प्रभाव से आप बचे रहेंगे।
तो अब बात करते हैं वृषभ राशि की। तो वृषभ वालों, थोड़ा सा मानसिक तनाव है और जिसके कारण काम करने की क्षमता प्रभावित होगी। ये तो निगेटिव पक्ष है, लेकिन पॉजिटिव पक्ष ये है कि ये ग्रहण आपके लिए अच्छा है। मानसिक तनाव के बावजूद राजनीतिक और सामाजिक जीवन में मान प्रतिष्ठा बढ़ेगा। और इस समय चूँकि जो वृषभ वाले हैं, भले ही आपको यहाँ पर कार्य क्षमता प्रभावित हो रही है आपकी, लेकिन धन के मामलों में आपको नए व्यापार में नए अनुबंध होंगे, आप धन कमा लेंगे। मिथुन राशि, ये ग्रहण आपके लिए उत्तम है। वैसे तो आप पे ढैया भी चल रहा है और किसी पुराने विवाद से आपको छुटकारा मिलेगा। अभी तक जो जीवन में टेंशन थे, समस्याएं थे, वो कम होगा और मनोकामना पूर्ण होने के प्रबल संभावना बनी हुई है। तो अपने लक्ष्य के प्रति आगे बढ़ जाएं। लक्ष्य को पाने में थोड़ा सा धैर्य रखना होगा, धैर्य को मत खोइएगा वरना आप पीछे रह जाएंगे। और ग्रहण के समय जितना ज़्यादा हो नमः शिवाय का खूब जप करें। हर राशि के लिए है नमः शिवाय का जप करना, क्योंकि सबसे बड़ा महामंत्र है। बात करते हैं कर्क राशि की। बेवजह वाद विवाद से आपको बचना है और आप खुद का और अपने जीवन साथी दोनों का ध्यान बनाए रखें। तो यहाँ पर देखिए ग्रहण आपके लिए उतना अच्छा नहीं दिखता, तो मित्रों से बेवजह विवाद ना हो जाए, ध्यान रखना है। संतान की तरफ से थोड़ा सा तनाव है तो अपने संतान के ऊपर ध्यान रखें। जितना ज़्यादा हो नमः शिवाय का जप करें, या फिर आप अपने चंद्रमा का मंत्र का जप कर सकते हैं, या आप चाहें तो ग्रहण समाप्त होने के बाद शिवलिंग पर कच्चा दूध जरूर अर्पित करें मन की शांति के लिए। तो सिंह राशि वालों, आपके लिए ग्रहण, हालांकि आपके राशि के स्वामी को ही ग्रहण लगा है, तो ऐसे में ग्रहण आपके लिए अच्छा है, कोई खास टेंशन नहीं है। बस ये ग्रहण के कारण आपको अगले पंद्रह दिनों में धन आने के भी योग हैं, भूमि भवन से जुड़ी समस्याओं का समाधान भी होगा। तो ये ग्रहण आपके जीवन में खुशियों का पिटारा लेकर आएगा। और बस ये ध्यान रखना है कि कोई भी बड़ा निर्णय लेना हो तो अपने मन से ना लें, किसी की सलाह से लें, वरना निर्णय गलत भी हो सकते हैं। कन्या राशि, कन्या वालों, धन का बेवजह खर्चा परेशान करेगा। इस समय अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का भी ध्यान बनाए रखें और धन का बेवजह खर्च खर्च करने से बचें, क्योंकि जरूरत से ज़्यादा खर्च फिर परेशानी डालेगा। हालांकि आपके लिए ग्रहण उतना टेंशन में नहीं दे, नहीं, नहीं डालेगा आपको। अगले पंद्रह दिन साहस और पराक्रम दोनों ही बढ़ेगा, मित्रों का साथ मिलेगा। ग्रहण के वक्त आप गायत्री मंत्र पढ़ सकते हैं। जो तुला वाले हैं, आपके लिए ग्रहण
थोड़ा सा अशुभ प्रभाव डालेगा।
अपने क्रोध से बचें, जरूरत से ज़्यादा क्रोध ना करें, किसी को अपशब्द ना कहें, वरना आपको नुकसान देगा और सेहत पर थोड़ा सा बुरा असर पड़ रहा है, इसलिए अपना खास ख्याल बनाए रखें। वैसे तो देखिए वाद विवाद से भी बचना है, अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना है और वाणी पर भी कंट्रोल रखना है, क्योंकि आपके लिए ग्रहण बहुत अच्छा नहीं दिख रहा। व्यापारी हैं तो थोड़ा सावधानी रखें, कहीं भी पैसे इन्वेस्ट करने के पहले दो बार सोच लें। वृश्चिक राशि, धन की बचत करने का प्रयास कीजिए और तनाव थोड़ा कम लीजिए। वैसे तो सूर्य ग्रहण वृश्चिक राशि में ही लग रहा है, जिस वजह से मन अशांत रहेगा, उथल पुथल मची हुई है, थोड़े तनाव है, लेकिन ग्रहण के बाद संभव है कि कार्य क्षेत्र में थोड़ी बहुत असुविधा आपको हो तो इनसे भी बचना है। सूर्य ग्रहण का असर सबसे ज़्यादा आप ही पर पड़ रहा है, इसलिए अशांति उलझने ज़्यादा परेशान करेगी। कार्यस्थल पर धैर्य रखें और जितना ज़्यादा हो ग्रहण के वक्त नमः शिवाय का जप करें या फिर गायत्री मंत्र पढ़ें। धनुराशि, सूर्य ग्रहण बेवजह की भागदौड़ लेकर आया है, इस समय थोड़े खर्चे बढ़ाएगा और कार्यों को पूरा करने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। वैसे यात्रा वगैरह होने के भी यहाँ पर संभावना बनी हुई है, उसके लिए आप तैयार रहें। लेकिन यहाँ पर ग्रहण थोड़े खर्चे बढ़ा रहा है और विदेश यात्रा वगैरह के भी योग हैं, पर इस समय आप गलत संगति, गलत लोगों से, गलत आदतों से दूर रहें, नहीं तो हानि होगी। ग्रहण के वक्त ज़्यादा से ज़्यादा नमः शिवाय का जप करें या ग्रहण समाप्त होने के बाद शिवलिंग पर दूध या जल अर्पित करें। मकर राशि, कार्यस्थल पर चुनौतियां हैं थोड़ी सी, लेकिन अब आपका विवेक, आपकी सोच, आपका बुद्धि आपको तमाम चीज़ों से बाहर निकाल लेगा। ये ग्रहण का प्रभाव आपके लिए हालांकि उत्तम है, थोड़ी बहुत चुनौतियां हैं, लेकिन व्यापार में उन्नति कर ही जाएंगे। जो लोग जॉब करते हैं पदोन्नति के योग है, यहाँ पर चीज़ें आपके पक्ष में आ रही है। ये ग्रहण खुशियों का पिटारा लेकर आया है, तो समय का फायदा आपको उठाना होगा। और साथ ही जो आपके साथ लोग काम करते हैं उनके साथ थोड़ा सा बिहेव अपना बेहतर रखें। कुंभ राशि, अपनी वाणी, अपने क्रोध, अपने अहंकार से बचिए, वरना कार्य बिगड़ जाएंगे। इसलिए सावधान रहना है आपको। समाज में मान प्रतिष्ठा तो बढ़ेगा, धन भी आएगा, भूमि भवन से जुड़ी समस्याओं का समाधान भी होगा और चीजें एकदम से आपके पक्ष में आएगी। जो चीजें बहुत आपका सपना था वो सपना सच होने के समय आ गए हैं। तो आपको ग्रहण के बाद समाप्त होने के बाद आप दान जरूर कीजिएगा या फिर आप शिवलिंग पर एक लोटा जल अर्पित कर दें। मीन राशि, आपके लिए ग्रहण का प्रभाव अच्छा नहीं है, तो अगले पंद्रह दिनों तक यात्रा वगैरह करने से बचें। आध्यात्मिक कार्यों की तरफ रुझान रहेगा, लेकिन नौकरी में स्थानांतरण के योग है। पिता के साथ बेवजह विवाद ना हो जाए, जरा संभल के रहें, बेवजह का मुद्दा ना बनाएं और रिश्तों को थोड़ा सा और बेहतर करने का प्रयास करें। हालांकि समय पर कार्यों को पूरा करने में दिक्कतें यहाँ पर आ रही हैं। आलस्य को त्यागना होगा, क्योंकि ये आलस्य कहीं ना कहीं आपके लाइफ को आगे बढ़ने बढ़ाने नहीं देगा। नमः शिवाय का खूब जप कीजिएगा। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव।